Uttar Pradesh की सीट जौनपुर, और जौनपुर एक बार फिर सुर्खियों में। सुर्खियों में क्यों? वजह वही धनंजय सिंह। अब वजह यह है कि धनंजय सिंह की पत्नी श्रीकला धनंजय सिंह का टिकट Mayawati ने काट दिया। श्रीकला नामांकन कर चुकी हैं और धनंजय भी सलाखों से बाहर आ चुके हैं, लेकिन Mayawati ने उनका टिकट काटकर उनकी जगह मौजूदा सांसद श्याम सिंह यादव, जो पिछली बार बसपा के सिंबल पर जौनपुर से चुनाव जीते, उन्हीं को टिकट दे दिया है। श्याम सिंह यादव का कहना है कि देर रात एक बजे Mayawati जी का फोन आया और उन्होंने कहा कि जौनपुर से चुनाव लड़ लोगे, तो मैंने अपनी सहमति दे दी। दोस्तों, ये तो खबर हो गई। अब इसके पीछे की कहानी यह है कि कहा यह जा रहा है कि धनंजय सिंह ने खुद टिकट वापस किया है, लेकिन एक तबका यह कह रहा है कि उनकी पत्नी का टिकट काटा गया है। खबर तो यहां तक है कि जब Mayawati ने जौनपुर में धनंजय सिंह की पत्नी का टिकट काटा तो भारतीय जनता पार्टी के एक बड़े नेता का फोन धनंजय सिंह के पास आया और उनसे यह कहा गया कि निर्दलीय चुनाव न लड़ें। दोस्तों, श्रीकला धनंजय सिंह नामांकन कर चुकी हैं, अब Mayawati ने उनका टिकट काट दिया है। अब ऐसे में सबसे बड़ा सस्पेंस यह है कि क्या श्रीकला सिंह निर्दलीय चुनाव लड़ेंगी या फिर धनंजय सिंह चुनाव लड़ेंगे या फिर श्रीकला नाम वापस ले लेंगी। क्योंकि दोस्तों, जौनपुर का जो पूरा गणित है वो गणित इस तरीके से उलझ गया है कि भारतीय जनता पार्टी ने वहां कृपाशंकर सिंह को टिकट दिया है, समाजवादी पार्टी इंडिया गठबंधन से बाबू सिंह कुशवाहा प्रत्याशी हैं और अब Mayawati की पार्टी से श्याम सिंह यादव प्रत्याशी हो गए हैं। जौनपुर की सीट वो सीट है जिसके लिए भाजपा का आला कमान दिल्ली में बैठकर पूरी पूरी ताकत लगा रहा है और पूरी कोशिश है कि जौनपुर की सीट को जीता जा सके। कृपाशंकर सिंह जौनपुर के रहने वाले हैं, लंबे वक्त से महाराष्ट्र की राजनीति कर रहे हैं, कांग्रेस छोड़कर भारतीय जनता पार्टी में आए हैं और उनको भारतीय जनता पार्टी ने जौनपुर में लोकसभा का टिकट दिया है। इधर धनंजय सिंह के जेल से छूटने के बाद चुनावी मुकाबला बेहद टाइट हो गया था। अब Mayawati ने अचानक श्रीकला का टिकट काट दिया और श्याम सिंह यादव, जो 2019 में लोकसभा चुनाव जीते थे, उनको टिकट दे दिया। दोस्तों, ये वही श्याम सिंह यादव हैं जिन्होंने अखिलेश यादव पर वादा पूरा ना करने का आरोप लगाया था। श्याम सिंह यादव ने कहा था कि अखिलेश यादव से उनकी पांच बार मुलाकात हुई। अखिलेश यादव ने कहा कि जौनपुर से टिकट देंगे, लेकिन मेरी जगह बाबू सिंह कुशवाहा को टिकट दे दिया। अब वही श्याम सिंह यादव बहुजन समाज पार्टी से जौनपुर में चुनाव लड़ेंगे। तो दोस्तों, आखिर धनंजय सिंह की पत्नी श्रीकला का टिकट क्यों कटा? ये टिकट कटने के पीछे वजह कौन सी है? आखिर ऐसी कौन सी मजबूरी थी, ऐसा कौन सा समीकरण था जिसकी वजह से Mayawati ने आधी रात को श्रीकला का टिकट काट दिया? आप अपनी राय हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।